हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू कॉंट स्टेडी आज हम करने जा रहे हैं टाइम स्पीड एन डिस्टेंस चैप्टर का पार्ट थ्री शुरू करने से पहले मैं चाहूंगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए इसके लाव हम फेस्बूक और इस्टाग्राम पर भी एक्टिव हैं ये रहे डिरेक्ट लिंक्स आपकी स्क्रीन पर जल्दी से हमें हर चेका फॉलो कर लीजी और किसे भी अपडेट को मिस्मक कीजिए ये वो टॉपिक है जो मैं आपको पढ़ाऊंगा और इन में से काफी टॉपिक्स हम कर चुके हैं और इस टाइम हम कर रहे हैं टाइम स्पीड और डिस्टेंस जिसका हम आज करने वाले हैं पार्ट थ्री यह सारे जो टॉपिक्स मैंने आपको दिखा है वो सब टॉपिक्स आपको मिलेंगे इस प्लेलिस्ट में जेके SSB Class for Mathematics तो शुरू करते हैं हमारा आज को टॉपिक जैसा कि आपको पिछली वीडियो के एंड में मैंने बताया भी था कि हमारा आज को टॉपिक जो होगा वो होगा टोटली फॉर्मूला पेस्ट ठीक है इस चेप्टर को कौन सा फॉर्मूला कब कहां लगता है उसमें क्या ट्रिक एपलाई करें यह सब आपको आज की टॉपिक में पढ़ाया जाएगा तो सबसे पहला फॉर्मूला रही है रहा आपकी स्क्रीन पर यह है एवरिज स्पीड का फॉर्मूला अब यह फॉर्मूला एपलाई कहां होगा सबसे पहली यह चीज भी आपको ध्यान रखनी होगी तो मैंने फॉर्मूले में लिखा हुआ है तब यह फॉर्मूला एपलाई होगा यानि आप देख सकते हैं कि ए से भी डिस्टेंस सेम रहा तो जब हमारे दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस सेम रहता है बस स्पीड वेरी करती है तब वहाँ पर एवरेज स्पीड निकालने के लिए हम यह फॉर्मूला अपलाई करेंगे नियूमिनेटर में S1 और S2 की मल्टिप्लिकेशन होगी दिनॉमिनेटर में S1 और S2 की एडिशन होगी और यही है हमारा फॉर्मूला ज़रूरी नहीं है कि वो जो स्पीड है स्पीड वन और स्पीड जो है पॉइंट A और B के बीच में ही हो हम उसे ऐसे भी अपलाई कर सकते हैं फॉर इक्जेंपल पॉइंट A से B एक डिस्टेंस है और पॉइंट B से C सेम डिस्टेंस है वैसा ही जैसा पॉइंट A से B के बीच में था तब भी हम यह formula apply कर सकते हैं condition यही है कि distance same होना चाहिए speed vary करनी चाहिए तब भी आप average speed निकाल सकते हो इसी के base पर यह रहा पहला question a boy goes to his school at 25 km per hour and return back to his home at 30 km per hour calculate the average speed ठीक है तो वही चीज रही school से घर, घर से school same distance है बस speed vary कर रही है पहले case में जब वह अपने घर से school जा रहा है तब है 25 km per hour और दूसरे case में जब वह अपने school से वापिस घर जा रहा है तब है 30 km per hour तो हम average speed का formula लगा सकते हैं मैंने आपको formula में बताया उपर S1 और S2 में multiplication होगी नीचे S1 और S2 में addition होगी जब हम 25 से 30 multiply करेंगे और नीचे हम लिख लेंगे 25 प्लस 30 तो हमार पास कुछ S-C fraction दिखी 25 into 30 divided by 55 आप इसे solve करेंगे तो आपकी average speed आ जाएगी 13.6 km per hour अब यह रहा है second formula यह वाला formula है अब distance निकालने का और यह distance का अब निकलता है इसके लिए हमें दो time events दिये होते हैं एक time event जो होगा उसमें late हो रहा होगा एक में जल्दी पहुंच रहा होगा यहां फिर हो सकता है दोनों में जल्दी पहुंच रहा हो यहां फिर हो सकता है दोनों में late पहुंच रहा हो और वो जो distance है वो same होना चाहिए जैसे A से B travel कर सकते है B से C travel कर सकते है पर A B is equal to B C होना चाहिए यानि की condition ही है कि distance same होना चाहिए speed vary कर सकती है time vary कर सकता है तो यह रहा उसके लिए formula distance जो होगा वो same होगा तो obviously distance A B हो या B C हो उससे फरक नहीं पड़ेगा अब यह हमारा formula कहा रहा है कि एक बंदा जो है वो point A से B जा रहा है speed S1 में और late हो रहा है time T1 से ठीक है पहले जब S1 speed से जा रहा है तो वो late हो रहा है T1 से again वो A से B जा रहा है इस बार उसने speed S2 की हुई है और वो इस बार भी late हो रहा है time T2 से ठीक है S1 से जा रहा है तब भी लेट हो रहा है T1 टाइम से S2 से जा रहा है तब भी लेट हो रहा है T2 टाइम से जब हमें दोनों टाइम T1 और T2 लेट होने के दिये हो या जल्दी पहुँचने के दिये हो तो याद रखना हमेशा T1 माइनस T2 होगा T1 प्लस T2 सिर्फ एक ही condition में होगा जब एक time उसका late होने का हो और दूसरा time उसके जल्दी पहुंचने का हो otherwise जब same time हो या same event हो यानि कि दोनों में late हो रहो या फ़र दोनों में जल्दी पहुंच रहा हो तो उसमें T1 माइनस T2 ही होगा अब देखिए formula distance क्या होगा AB के बीच में ये चीज तो same रहेगी हर चीज में late हो early हो या दोनों time late हो या दोनों time early हो ये जो ये part है हमारा जो fraction वाला part है speed का ये हर किशी में same रहेगा यानि S1 into S2 आएगा numerator मे S1 minus S2 आएगा denominator में ये time के हर event के लिए same रहेगा बस change किस में होगा change होगा इस part में जैसा कि मैंने आपको बताया दोनो time event है वो है late के तो minus आएगा दोनो time event early के होते तब भी minus आता तो यहाँ पर हमें question में दिये हो कि S1 से जा रहा है और T1 से late हो रहा है S2 से जा रहा है 25 km per hour की speed से और 10 minute से वो late हो रहा है ठीक है अगले दिन वो 30 km per hour की speed से जा रहा है उसके बावजुद भी वो 5 minute से late हो रहा है तो पहले 10 minute late हो रहा था अब 5 minute late हो रहा है calculate the distance between school अब school तो जो उसका घर से school जाने के distance है वो तो सहीं ही रहा क्योंकि पहले दिन भी वो गर से school जा था दूसरे दिन भी वो गर से school जा था बस speed अलग हुई और अलग speed होने के वज़े से time duration उसका अलग हुआ तो formula क्या रहेगा formula distance तो वही रहेगा अब मैंने आपको बताया था speed के formula में कोई change नहीं आती speed s1 into s2 आएगा numerator में s1 minus s2 आएगा denominator में और time में क्या होगा time में होगा इसमें t1 minus t2 q क्योंकि पहले वो 10 minute late हो रहा है और उसके बाद वो 5 minute late हो रहा है तो दोनों late हैं तो minus होगा 10 minus 5 आएगा आपके पास 5 minute अब ये t1 minus t2 q आएगा t1 plus t2 q आएगा ये चीज में आपको diagramatically समझा देता हूँ देखिए 0 हमने वो time event मान लिया जो exact time है जो वो on time पहुंच रहा है ठीक है 0 के आगे हमने लिख लिए early 0 के पीछे लिख लिए हमने late अब हमने देखा कि question में पहले 10 minute late हो रहा है फिर 5 minute late हो रहा है तो हमने हमें early वाले portion के जुरूरत नहीं है हमने उसको हटा दिया पहले case में वो 10 minute late हो रहा है तो हमने क्या किया 0 के left side late line थी तो हमने एक point बना दिया 10 कहीं भी randomly हवा में हमने 10 minute वो late हो रहा है तो 10 बना दिया हमने 0 से थोड़ी सी दूरी पे ठीक है next case में देखिए late तो वो next case में भी हो रहा है पर इस पार हो रहा है वो 5 minute late तो 0 और 10 की बीच में कहीं आएगा 5 तो वो बना लिया हमने ऐसे ठीक है अब हमें इनका gap ही देखना होता है तो देखिए 0 से 5 minute के बीच में हमने लिखा 5 जीरो से 10 दस मिनट के बीच में हमने लिखा 10 ऐसे बना लिया ठीक है अब हमें इनका गैप देखने हैं तो 10 से 5 के बीच में जो स्पेस देख री है यही होगा हमारा टाइम तो यह कितना टाइम होगा इदर से इदर तक हारा 10 मिनट और इतना पॉर्शन आ रहा है 5 मिनट का तो दोनों लेट हो रही होंगे, जब दोनों जल्दी पहुंच रहे होंगे तो माइनस आएगा T1 माइनस T2 और अगर एक जल्स अरली में पहुंच रहा होगा पहले यहां बाद में फरक नहीं पड़ता बस एक अरली और एक लेट होना चाहिए कि तब आएगा टीवन प्लस टीटू तो हमने वैल्यू पूट की वैल्यू पूट करने के बाद हमारी एक्वेशन कुछ इस तरह किसे दिखने लगी अब यहां पर हमारी स्पीड है तो हम मिनिट को और में कर लेंगे मैंने आपको सिखाया था अपने फार्ट वन में ही टाइम स्पीड डिस्टेंस के कैसे करनी है एक घंटे में होते हैं दिस्टेंस तो भई हर जगा सेम होना चाहिए यह मैं आपको बार-बार बता रहा हूं डिस्टेंस अगर अलग-लग हुआ तब यह फॉर्मॉला एपलाई नहीं होगा ठीक है अब इस केस में दिखे जब वह स्पीड S1 से किया वह लेट हुआ टाइम T1 से जब वह स्पीड S2 स गया है तब वह जल्दी पहुंचा टाइम T2 से अब इसमें एक लेट का इवेंट है एक अर्ली का इवेंट है तो मैंने आपको पताया है जब अलग-लग इवेंट होंगे तो प्लस होगा ठीक है S1 S2 न्यूमिनेटर में मल्टिपल ही हो रहे है S1 S2 डिनॉमिनेटर में माइ ही होगी ठीक है चेंज आएगा सिरफ टाइम में किस में माइनस होगा किस में प्लस होगा मैं बापको बार-बार एक्सपेयन कर चुक हो देखिए कोशन हमारा आगया वही सेम कुशन है मैंने इस पर वैल्यूस बिलकुल सेम तू सेम है तो मैंने इस पर बस पांच मिनिट ल जीरो के left side late, zero के right side early, अब ये दोनों case, इसमें हमें late भी चाहिए, early भी चाहिए, क्योंकि एक case में वो 10 minute late हो रहे है, दूसरे case में वो 10 minute early पहुंच रहे है, तो case 1 है 10 minute late होने का, तो हमने बना दिया ऐसे भई, 10 minute जो हो रहे है, वो late हो रहे है, ठीक है, next case में वो 5 minute जल्दी प tap देखना है, zero से उस तरफ right side में 5 minute आ रहे है, zero से left side में 10 minute आ रहे है, जब हम zero हटा देंगे, तो हमरे diagram कुछ ऐसी दिखेगी, अब हमें इसको total करना है, यहां से लेकर यहां तक है 10 minute, यहां से लेकर यहां तक है 5 minute, तो obvious सी बात है, यह हो जाएगा sum, ठीक है, यह हुआ sum और करने के लिए समझा रहा हूँ, यह चीज़े आपने वहाँ पर बनानी नहीं है, आपने बस formula याद रखना है कि कहा plus होगा, कहा minus होगा, यह देखो, सिरफ time में तो plus और minus हो रहे है, speed तो बचारी वैसी कि वैसी है, time में plus minus हो रहे है, तो इतनी से चीज़ तो आप याद रख रहते हैं, early, late, late, early, मैंने आपको बताया, position इनकी जो भी हो, पहले late हो या पहले early हो, फरक नहीं पड़ता, बस early और late को combination होना चाहिए, तो time में addition होगी, late और late, early और early, इनका combination हुआ, तो time में जो होगी, subtraction होगी, और कुछ याद नहीं रखना, बस, सिरफ time में कहां addition हो रह से 60 km पर और की speed से travel कर रहा था, और अपने office जो है, वो एक गंटा लेट हो गया पहुँचने में, फिर क्या किया, उसने next day, next day assume कर लो, या कुछ भी है, उसने क्या किया, अपनी speed 80 km पर और कर दी, ठीक है, इस बार वो one और जल्दी पहुँच गया, दिख रहा है, एक जगा एक का लेट का event है, एक जगा, अरली का event है, तो चेंज तो होनिये, सिरफ time में, speed तो s1 into s2 numerator में रहेगी, s1 minus s2 denominator में रहेगी, change होगा सिरफ time में, और वो क्या change होगा, वो change होगा plus का, क्यों की एक जगा late का event है, एक जगा early का event है, तो हमने वही चीज किया, distance में S1 into s2 लिख कोईशन होगा तो वन प्लस वन आ गया यहां पर यह गंटे पहले वह लेट हो रहा था एक गंटे उसके बाद वह जल्दी पहुंचने लग गया तो एक लेट का इवेंट है एक अर्ली का इवेंट है टाइम होगा एड जब इसको एड किया तो हमारे पास आ गया डिस्टेंस जो है 480 किलोमेटर का है पर उने कोशन में क्या डिस्टेंस पूछा हुआ है नहीं लास्ट लाइन देखिए find the speed at which he must travel to reach office on time हमारे पास डिस्टेंस आ गया 480 किलोमेटर अब हम बस speed निकालनी है जिस पर वो जल्दी पहुंच रहो तो आप कोई भी एक speed उठा लो अगर आप 60 किलोमेटर पर और उठाते हो और इसको 480 से डिवाइड कर देते हो 60 से तो जो time आएगा वो होगा एक और लेट क्यानी कि वो एक घंटा लेट पहुंच रहे उस time से आप एक घंटा माइनस कर दोगे आपका time आजएगा proper time या फिर आप 80 किलोमेटर पर और उठा लो और 480 को से डिवाइड कर दो इस जब 80 किलोमेटर प पर और वाली 60 किलोमेटर पर और की स्पीड में अगर वो चलता तो वह आठ घंटे में पहुंचता पर आठ घंटे में जब वह पहुंच रहा है तब वह एक घंटा लेट हो रहा है तो exact time क्या होगा exact time होगा 7 गंटे और अगर हमें speed निकाल नहीं है तो speed क्या होगी उसकी 480 को जब हम 7 से डिवाइड कर देंगे तो आजएगी उसकी वह वाली speed जो उसको maintain करने चाहिए थी exact time पे पहुंचने के लिए तो हमारी speed आगी 480 अपॉन 7 km पर और अब हमरा next question कह रहा है कि एक train है वो 600 km का जो distance है वो constant speed पे travel कर रही है अगर वो अपनी speed को 5 km पर और से increase कर दे तो जर्नी में चार घंटे कम लगेंगे तो हमें speed बतानी है train की क्या होगी अब देखिए ऐसा question जो है इधर हमें यह नहीं बताया ना ratio दी हुई है कि कुछ जिसके basis पर हम direct to direct यह question कर सके ना हमारे पास ratio है ना हमारे पास exact speed है हमें बस बताया हुआ है जो भी उसकी पहली speed होगी उसमें हम 5 km पर और के increase कर देंगे ठीक है तो यह question भई इसी form में होगा ठीक है तो सबसे पहले हमने distance ले लिए 600 अब उन्होंने कहा है कि अगर वो अपन पहले है पहली speed हमने मानली s, दूसरी speed मानली हमने s plus 5 मैंने आपको बताया न्यूमिनेटर में speed की multiplication ही होगी और denominator में speed की subtraction ही होगी तो न्यूमिनेटर हमने लिखा ऐसे जब s plus 5 में से आप s minus कर दो तो denominator में आ जाएका 5 और अब उसको 4 घंटे कम लग रहे हैं तो जो basically जो हम t1 plus t2 करते थे वो होता क्या था वो होता था time का gap मैंने आपको diagrammatic कली भी दिखाया जो भी हम बना रहे थे वो time का gap ही था है ना gap ही था तो basically वो होता है time का difference लिखने में हम addition लिखते हैं पर आजा के वो चीज तो gap ही थी ना 10 minute plus 5 minute plus के case में भी हमने जो time था वो total time निकला 10 minute की जहां से starting range थी और 5 minute की जहां पर end वाली range थी उनको add किया था आजा के यह होता है time का gap ही जब आपको early or late यहां फिर early early late late ऐसे करके दिया हो तब आप addition यह subtraction करोगे जब आपको सीधा ही time का difference दिया हो तो आप time as it is लिखतोगे तो हमारे इस question में time आपको सीधा सीधा दिया हो उससे 4 घंटे कम ठीक है अब जब आप इसको solve करोगे तो ऐसी एक quadratic equation बनेगी ठीक है quadratic equation जब बनेगी तो quadratic equation आपको करा रहे हैं विशाल सर जब quadratic equation बनी अब मैं आपको यह चीज़ solve करना नहीं जिखाऊंगा आपको quadratic equation का chapter जो है वो अलग से लगाना पड़ेगा मैं बस आपक कि speed s जो है वो speed assume की थी speed minus में तो हो नहीं सकती तो obviously बात है कि speed जो होगी plus 25 km पर और और होगी और यही तो हमें original speed ही तो हमें निकाल नहीं थी तो हमारा answer आगे 25 km पर और हमारा next question कहा रहा है कि एक car जो है वो एक certain distance travel कर रहे है usual speed से पर जब अपनी वो speed reduce कर देती है 10 km पर और स तो जर्नी का जो time है time duration है वो 40 hours से increase हो जाता है जबकि अगर वो अपनी जो speed है 5 km पर और से increase कर देती है तो उसकी जर्नी का जो वो है time duration है वो decrease हो जाएगा 10 गंटे हमें देखने की distance कितना है अब वही चीज हमें original speed तो दी नहीं जो मैंने आपको formula पताया उसमें original speed दी होती तो हम सिदा-शिदा values put करते थे इसमें original speed नहीं दी तो हम original speed माल नेंगे s ठीक है जब वो बंदा 10 km से speed को increase करेगा तो उसको 40 गंटे कम लगेंगे तो हमने values put कर दी पहले original speed थी उसने speed 10 से कम की इनका speed का difference जो है denominator में 10 होगा और time का difference तो उन्होंने खोदी दिया हुआ कि time duration ज देख सकते हैं अब यहां पर s है यहां पर s plus 5 है इनका difference है का 5 और इस बार उसको जो है time duration का difference है इस बार उसको 10 गंटे कम लग रहे हैं तो हमने यहां पर लिख दिया 10 आपको plus minus कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको बस देखना है कि time का difference क्या है जादा ले रहा है य जैसे मैंने आपको पिछला question बताया उसमें quadratic equation बनी थी तो आपको लग रहा हो कि अब हर कोशन में ही quadratic equation बनती जाएगी तो question solve करना मुश्किल हो जाएगा पर ऐसे cases जहां पर हम इनको equate कर रहे हैं तो आप देख सकते है ऐस से सीधा cancel हो जाएगा तो आपके पास एक ही S बच करोगे तो आपके पास स्पीड आजेगी 25 km पर और अच्छा यह आपकी आई है स्पीड 25 km पर और उने का है find the distance covered by him तो आप किसी भी एक equation में 25 km पर और की value put करोगे आपका डिस्टेंस आजेगा 1500 किलोमेटर और इसी के साथ हमारा जो third part है जो की formula based था totally वो खतम होता है time speed distance का third part हमारा यहां पर खतम होता है अगर आपको यह formulas देखते देखते ही learn होगे और आपके concept clear है कहां पर plus लगना है कहां पर minus लगना है और क्यूं लगना है यह पी चीज clear है तो आप इस वीडियो को like कर दीजिए हमें पता चल जाएगा कि आपका concept clear हो चुक है उसके साथ साथ ह अब हमारे चैनल को subscribe कीजिए क्योंकि एक एक concept को हम deeply explain करते हैं और इससे अपने friends के साथ share कीजिए जिससे उनके भी concept clear हो जाएं thank you